Hello guys, welcome back to another video. जैसा कि आपको पता है, आजकल जितने भी ssc के टीचर्स हैं उनमें controversy होती रहती है। कोई किसी टीचर को बोलता है, कोई किसी टीचर को। तो जितने भी हम एस्पिरेंट हैं यानी कि कैंडिडेट हैं, उन्हें क्या सीख मिलती है। और जैसे कि आपको पता है, Rakesh yadav sir सबसे सीनियर मैथ के एजुकेटर हैं और इनका एक चैनल है राकेश यादव रीडर पब्लिकेशन, और इसके बाद इनका खुद का एक ऐप भी है करियर will app, जो ssc का अब तक का वन ऑफ बेस्ट जो टीचिंग प्लेटफॉर्म है वो यही है करियर will. तो अभी एक abhishek ojha हैं, ये भी टीचर हैं माई पाठशाला पे। तो माई पाठशाला पे हैं, तो इन्होंने कुछ इनके बारे में बोला तो, तो सर ने आज ही रिप्लाई किया और इनके बारे में बोला। तो ये जो माई पाठशाला है, सबसे पहले मैं इसके बारे में आपको बता दूं, जो एस एस ये माई पाठशाला है, ये I think सबसे पुराना यूट्यूब चैनल है ssc के कैटेगरी में। जब जियो का नेट आया था तभी ये माई पाठशाला का यूट्यूब चैनल बना था, इन्होंने बनाया था। और इसके फाउंडर हैं उज्ज्वल सर हैं, उज्ज्वल सर हैं, और ये तब से ही एक्टिव हैं और सबसे पुराना यही चैनल है ssc की कैटेगरी में, जहाँ तक मुझे ध्यान है। तो और ये उस टाइम बहुत ही सबसे बेहतरीन जो ssc का यूट्यूब चैनल था यही था, ठीक है, इसके आसपास कोई भी नहीं था जहाँ तक मुझे याद है। तो ऐसा क्या हुआ कि ये माई पाठशाला धीरे धीरे डाउन की तरफ ही होता गया, तो इसके बारे में भी देखेंगे और कुछ मैं रिक्वेस्ट भी करूँगा जो इसके ओनर हैं कि उन्हें क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए कि इम्प्रूव हो सके। तो अभी जो controversy हुई है, abhishek ojha हैं, सर हैं, मैथ के टीचर हैं, और ये थोड़ा बहुत मैंने इन्हें देखा है जब ये रिव्यू वगैरह करते थे ssc का जो एग्ज़ाम होता था। बहुत ही बढ़िया टीचर हैं और काफ़ी शांति से ये चीज़ों को बताते हैं और एक्सप्लेन करते हैं, तो काफ़ी अच्छे लगे थे मुझे। ये 118 इनकी रैंक है शायद जब इन्होंने एग्ज़ाम दिया था। तो आज के दिन इन्होंने इन पे Rakesh yadav sir पे इल्ज़ाम लगाया कि ये जो एक्साइज इंस्पेक्टर लिखते हैं ये फेक है, इन्होंने कोई एग्ज़ाम पास नहीं किया। तो इन्होंने सारी चीज़ें बता दी, क्लियर डाउट कर दिया और उन्होंने मान भी लिया जो ओझा सर हैं, abhishek ojha sir, और सॉरी भी बोला, और जो इन्होंने वीडियो बनाई थी इनके अगेंस्ट उसे डिलीट भी कर दिया। तो मेन मुद्दा यह है कि आजकल हो क्यों रहा है, सारे टीचर राकेश यादव को ही टारगेट क्यों करते हैं। सबसे पहले ये अपना एडवर्टाइजमेंट करते हैं, जितने भी टीचर हैं, चाहे कोई भी हो, ठीक है, चाहे अभी इंस्पेक्टर हैं, इंस्पेक्टर बनाएंगे, और ये सब इन्हीं टारगेट करते हैं Rakesh yadav sir को ही। और ये सबसे इजी होता है अपना एडवर्टाइजमेंट करना दूसरे टीचर को बदनाम करके। और क्या होता है, अभी देखोगे जो Rakesh yadav sir ने रिप्लाई किया है, लगभग अस्सी हज़ार से भी ज़्यादा व्यू हो गए हैं, ठीक है, और अभी तीन से चार ही घंटे हुए हैं। तो देख सकते हो कितनी तेज़ी से ये controversy बढ़ती है और लोगों में फैल जाती है। तो इस तरह डायरेक्ट जो मकसद होता है दूसरे टीचर का उसका एडवर्टाइजमेंट हो जाता है। तो मेन टारगेट तो यही होता है, लेकिन आजकल इतना बुरा हो गया है कि जो टीचर खुद पढ़ के, जो Rakesh yadav sir से या जितने भी सीनियर एजुकेटर हैं उनसे पढ़ के सिलेक्शन लिए हैं और अब वो खुद टीचिंग फील्ड में आ गए हैं, तो इतना गंदा हो गया माहौल कि वही टारगेट करने लगते हैं। और ये जो टीचर और स्टूडेंट का नाता है ना, बिल्कुल रद्दी हो गया है। सब पैसे के पीछे पड़े हैं। हमें बस कोर्स बेचना है, पैसे कमाने हैं, चाहे मेरा टीचर हो चाहे कोई भी हो, कोई बीच में नहीं आना चाहिए, हम सबकी बजा के रखेंगे। तो ये बहुत ही बेकार कल्चर अभी बन गया है। रिक्स जो रिस्पेक्ट होती है टीचर और स्टूडेंट के बीच में, वो सारा धज्जियों की तरह उड़ गया है, जो ऑनलाइन अभी एजुकेशन सिस्टम आया है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये जो अभी जो नए टीचर आए हैं ना, जो अभी मैं नाम तो नहीं लेना चाहता, ये तो बहुत ही बेकार हो गए हैं, हद से ज़्यादा। हर जगह अपना एडवर्टाइजमेंट करेंगे और कोर्स बेचेंगे और टारगेट करेंगे दूसरे टीचर को, और जिससे खुद पढ़े हैं ये, चाहे वो इंग्लिश के बढ़िया टीचर हो या मैथ के हों, और अपना कोर्स बेचेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है, चाहे कोई भी टीचर हो ssc के फील्ड में, इनका अगर कोर्स लेते हो ना आप, एक साल की वैलिडिटी होती है मैक्सिमम की, ठीक है। एक साल की वैलिडिटी ख़त्म होगी ना, चाहे कितनी भी रिस्पेक्ट आप रिक्वेस्ट कर लो किसी भी प्लेटफॉर्म पे, कोई बढ़ाएगा ही नहीं, ठीक है। तो ये, और ये सबसे इस समय जो बिग फैक्टर चल रहा है, इमोशनल ब्लैकमेल करो, इमोशनल ब्लैकमेल करो जितने भी स्टूडेंट हैं। और आपको पता है सारे स्टूडेंट ही हैं, इतना अभी उन्हें नहीं पता रहता है बिजनेस मैनेजमेंट के बारे में, वो इमोशनल ब्लैकमेल होकर कोर्स बाई कर लेते हैं, ठीक है। और कोर्स में क्या मिलता है, कुछ भी नहीं मिलता है। जो यूट्यूब पे आपको दिखा देते हैं डेमो, वैसा कुछ भी नहीं होता है और रियलिटी आपको पता चल जाती है। तो मेरी रिक्वेस्ट यही रहेगी कि जो controversy में ना पड़ता हो टीचर, ठीक है, और आपको लगता हो डेमो देख के कि ये अच्छा टीचर है, उसका कोर्स बाई करें और एक बार बस पढ़ें, एक बार पढ़ के अपना निकल लो भाई और प्रैक्टिस करो। उसके बाद कोई भी टीचर आपको कुछ भी नहीं सिखा सकता है, चाहे कितना भी बेस्ट एजुकेटर ही क्यों ना हो। एक बार किसी भी टीचर से पढ़ो और निकल लो। अब मेरी रिक्वेस्ट है रहेगी माई पाठशाला के जो ओनर हैं उज्जवल सर से, जैसा कि मैंने बताया ये सबसे पुराना अब तक का ssc का यूट्यूब चैनल है माई पाठशाला, और इसके व्यू स्टार्टिंग में बहुत अच्छे आते थे, लेकिन जो इनका मैनेजमेंट है ना उज्जवल सर का, मुझे सबसे बेकार लगता है। अभी एक इससे पिछले पिछले साल एक एडवर्टाइजमेंट निकाला था इन्होंने, जब ssc का नोटिफिकेशन आउट हुआ था, उससे पिछले साल मुझे याद नहीं है, उसमें ऐसे ऐसे वर्ड थे ना कि शर्म आ रही थी, किसी के सामने हम देख भी नहीं सकते थे, वो एडवर्टाइजमेंट इतना था। अब उज्जवल सर को तो पता ही है मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो ऐसे टीचर का कोर्स कोई स्टूडेंट क्यों लेगा जो ऐसी ऐसी चीज़ें बोलता है, ये करेंगे वो फाड़ेंगे। तो ये चीज़ें बहुत गलत हैं। आप, मुझे लगता है अगर आप पॉजिटिव, जो पॉजिटिव मैनेजमेंट है उसने उससे अपनाओगे ना, बहुत आगे जाओगे आप। अभी तो मैंने लगभग एक से दो साल से मैंने इनका चैनल विजिट नहीं किया है। कभी-कभी मैं ये जो abhishek ojha हैं इनका मैं रिव्यू देख लेता था, लेकिन मैं उज्ज्वल सर से ये रिक्वेस्ट करूँगा, और क्योंकि मैंने भी खुद पढ़ा है इस चैनल से स्टार्टिंग में, ssc का जो ये इंग्लिश पढ़ाते थे उज्ज्वल सर, जहाँ तक मुझे याद है, तो काफ़ी अच्छा पढ़ाते थे। और जो इनका कंसेप्ट था, पहले दिन का रिवाइज़ करो फिर दूसरा, फिर दूसरा स्टार्ट करो, तो ये बहुत अच्छा लगता था। तो आप जब स्टार्टिंग में जो आपकी फॉर्म थी ना सर, वैसे में आ जाओ आप, और ये कुछ भी नहीं है, बहुत ऊपर जाओगे उज्ज्वल सर। आप पॉजिटिव मैनेजमेंट अपनाओ, ये निगेटिव चीज़ें आप छोड़ दो, बहुत ऊपर जाओगे, ठीक है। और बाकी मैंने ये बता दिया। और मेरी जो जितने भी स्टूडेंट अभी देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट यही रहेगी, आपको जो भी कोर्स लेना है इमोशनल होके ना लो किसी का भी, चाहे कोई सबसे पुराना टीचर हो सबसे नया टीचर हो, इमोशनल होके ना लें। डेमो देखें, खुद देखें ये क्या कर रहा है, बकवास तो नहीं कर रहा है पूरे वीडियो में, ठीक है। एक घंटे का है और आधे घंटे चिल्ला रहा है कि मैं ये बनाऊंगा ये बनाऊंगा, कुछ नहीं, आ रहा है पढ़ा के जा रहा है, तुम्हें समझ में आ रहा है ले लो और अपना पढ़ के, भाई छः महीने का कोर्स है, छः महीने में ख़त्म हो जाएगा, निकल लो, अपना खुद प्रैक्टिस करो, उसके बाद ये बंद कर दो। और यूट्यूब तो अब मेरे हिसाब से जितना भी है थोड़ा बहुत अपना देखो और बंद कर दो। अब तो controversy controversy रहेगी, क्योंकि अब शॉर्ट्स आ गया है, ठीक है, अब हर जगह टीचर अपना एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे को गालियाँ दे रहे हैं, तो ये चीज़ें गलत हो रही हैं, ये बंद होनी चाहिए। और कौन बंद कर सकता है? जितने भी हम स्टूडेंट हैं, हम देखेंगे नहीं तो ये करेंगे ही नहीं, ठीक है। सो आज की इस वीडियो में इतना ही, thank you.